आज हम Carlill v Carbolic Smoke Ball Company 1892 के फैक्ट्स General Offer पर चर्चा करेंगे। इस मामले में एक कंपनी ने अपने प्रोडक्ट Carbolic Smoke बॉल्स के बारे में विज्ञापन किया, जिसमें दावा किया गया कि जो भी व्यक्ति प्रिस्क्राइब तरीके से, अर्थात दिन में तीन बार दो हफ्तों तक स्मोक बॉल्स लेगा, वह इन्फ्लुएंजा को नहीं पकड़ेगा। अगर किसी को पकड़ लेता है तो कंपनी ने उसे तुरंत 100 पाउंड देने का वादा किया। इस ऑफर की सीरियसनेस दिखाने के लिए कंपनी ने 1000 पाउंड की राशि पब्लिक बैंक में जमा की। अब प्लेंटिफ Carlill ने स्मोक बॉल्स खरीदे और उन्हें विज्ञापन के अनुसार यूज किया, लेकिन फिर भी उन्होंने फ्लू पकड़ लिया। Carlill ने रिवॉर्ड का दावा किया। कंपनी ने कहा कि वो ऑफर को दुनिया के लिए नहीं किया गया और ऑफर की एक्सेप्टेंस नहीं हुई, इसलिए कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। कोर्ट ने कहा कि जब प्लेंटिफ ने विज्ञापन की कंडीशंस पूरी की तो उन्होंने एक्सेप्टेंस प्रोवाइड की और इस तरह एक कॉन्ट्रैक्ट।